Hey hello everybody, welcome back with a new video. मैं अरविंद सिंह एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं हम सबके यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है technical avi. फ्रेंड्स, आज हम xm के लाइव अकाउंट से deposit एंड withdrawal के मेथड को समझेंगे कि एक लोकल इंडियन क्लाइंट किस तरीके से deposit कर सकता है, विड्रॉ कर सकता है, कौन-कौन से मेथड्स अवेलेबल हैं। बोनस प्रोग्राम पे भी थोड़ी नज़र डालेंगे और ये बात कि किस तरीके से xm हमें हेल्प करता है ट्रेडिंग के लिए। वेबसाइट के टॉप पे मेंबर लॉगिन का एक बटन आप देख सकते हैं। जैसे ही मैं इस पे क्लिक करूंगा मैं नेक्स्ट पेज पे रीडायरेक्ट हो जाऊंगा, जहां पे मुझसे मांगा जाता है M T four, M T five I D real account के एंड पासवर्ड। जैसे मैं लॉगिन पे क्लिक करूंगा मैं पहुंच जाता हूं मेंबर्स एरिया में। यहां पे आप देख सकते हैं मैं लाइव अकाउंट से लॉगिन हूं, जहां पे मेरा बैलेंस है four six six point six one U S D, U S dollars. जैसा कि मैंने आपको बताया था वीडियो के स्टार्टिंग में कि आज हम लाइव अकाउंट से देखने वाले हैं सारी चीजें। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं बोनस प्रोग्राम के बारे में। तो यहाँ पे जैसे मैं स्क्रॉल डाउन करता हूं यहाँ पे देख सकते हैं आप 15% बोनस। अगर मैं नेक्स्ट deposit करता हूं तो मुझे 15% का बोनस मिलेगा किसी भी deposit पे। सपोज कीजिए कि मैं हंड्रेड डॉलर्स का deposit करता हूं तो मेरा टोटल इक्विटी बैलेंस हो जाएगा वन वन फाइव डॉलर्स, मतलब 15% बोनस मुझे मिल जाएगा। अब लोगों के मन में एक सवाल ये भी आएगा कि क्या हम इस बोनस को यूज कर सकते हैं एज अ ट्रेडेबल बोनस? जी हाँ, आंसर है यस, आप कर सकते हैं। अब लोगों के मन में एक और क्वेश्चन आएगा, क्या हम इसे विड्रॉ कर सकते हैं? तो देखिए, जो ट्रेडेबल बोनस होता है ना, उसको आप यूज कर सकते हैं एज अ इक्विटी पार्ट। मतलब अगर आपके पास हंड्रेड डॉलर्स हैं, बोनस लेने के बाद आपकी टोटल इक्विटी हो जाती है वन वन फाइव, आप एक सौ पंद्रह डॉलर्स की ट्रेड ले सकते हैं। ठीक है, बहुत अच्छी बात है यार। अब डायरेक्टली चलते हैं deposit के सेक्शन पे और देखते हैं xm हमें कितने deposit मेथड्स देता है एज अ इंडियन क्लाइंट। अगर मैं इंडिया से हूं तो मेरे लिए कौन से मेथड सुटेबल है। तो यहाँ पे अगर मैं नीचे स्क्रॉल करता हूं तो मुझे मिल जाता है ऑनलाइन बैंक ट्रांसफर, क्या चीज़ है ये भी डिस्कस करेंगे। और मिल जाता है मुझे यूपीआई मेथड, जो कि आजकल सभी यूज करते हैं। There are lots of methods available with XM। यहाँ पे आप देख सकते हैं नेटलर और स्क्रिल भी अवेलेबल है, जो कि नोन है यार, सब जानते हैं उसके बारे में। नीचे चलते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाता है परफेक्ट मनी। ठीक है, तो डायरेक्टली चलते हैं ऑनलाइन बैंक ट्रांसफर पे और देखते हैं कि यहाँ पे हमें कितने बैंक्स मिल जाते हैं। यहाँ पे मुझसे पूछा जाता है कि आप deposit कितना करना चाहते हो आईएनआर में, इंडियन रुपीस में। तो अगर मैं डाल देता हूँ टेन थाउजेंड रुपीस तो ये कन्वर्ट हो जाता है one thirty point five two dollars. तो यहाँ पे कन्वर्जन रेट यहाँ पे आप देख सकते हैं यूएसडी आईएनआर कन्वर्जन रेट है इस वेबसाइट का, वो है seventy six point six one seven one dollar. ठीक है, यानी कि एक डॉलर का जो रेट है वो इतने रुपीस है। अब मैं डिक्लेयर कर देता हूं और यहाँ पे मैं प्रोसीड कर देता हूं फर्दर। तो नेक्स्ट पेज मेरे सामने खुल के आता है कि भाई आप कंफर्म हो, आप deposit करना चाहते हो। जैसे मैं कंफर्म बटन पे क्लिक करता हूं तो let's see कि कितने सारे बैंक्स अवेलेबल है और बेसिकली क्या कर सकते हो। तो यहाँ पे यूपीआई का मेथड आ गया। सबसे पहले वर्चुअल पेमेंट एड्रेस यहाँ पे आपको डालना है अगर आप यूपीआई से पे करना चाहते हैं। अब ऑप्शन है नेट बैंकिंग। तो यहाँ पे आपने देखा होगा ऑनलाइन बैंक ट्रांसफर का क्या मतलब है इंडियन क्लाइंट्स के लिए, वो है नेट बैंकिंग। यहाँ पे आप नेट बैंकिंग यूज करके deposit कर सकते हो। बैंक्स कौन-कौन से यूज कर सकते हो, बहुत सारे बैंक्स अवेलेबल हैं यार, मतलब ऑप्शंस हैं। मोस्टली जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बैंक्स है, बड़े-बड़े बैंक्स है, सारे अवेलेबल हैं। मोस्टली मैं तो कोटक ही यूज़ करता हूँ। जो भी आप यूज़ करते हो आप deposit यहाँ पे कर सकते हो।
मान लीजिए कि आपका बैंक यहाँ पे लिस्टेड नहीं है जिससे कि आप यूज़ करना चाहते हो नेट बैंकिंग, तो आप यूपीआई का यूज़ करके deposit कर सकते हो। अब डायरेक्टली वापस आते हैं मेंबर्स एरिया में। दोस्तों अब आते हैं विड्रॉ फंड्स के ऑप्शन पे और देखते हैं xm हमें कितने विड्रॉ फंड्स के ऑप्शन देता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे नेटलर मुझे मिल जाता है, स्क्रिल मिल जाता है, ऑनलाइन बैंक ट्रांसफ़र मतलब नेट बैंकिंग का ऑप्शन मिल जाता है मुझे विड्रॉ लेने के लिए, वेब मनी और परफेक्ट मनी। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं रिसर्च एंड एजुकेशन पार्ट की, मतलब xm किस तरीके से आपको हेल्प करता है ट्रेडिंग में, वो बात करते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे रिसर्च में काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। Market overview, news, XM research, trade ideas, ये अभी ऐड हुआ है और काफ़ी अच्छा लगा मुझे। बेसिकली यहाँ पे डेली रिसर्च रहती है और आपके ट्रेडिंग के लिए बहुत हेल्प हो जाती है। मैं इसे खोल के ज़रूर दिखाऊंगा, ओपन करूँगा और हम देखेंगे कि कैसे आइडियाज़ हमें मिलते हैं रिगार्डिंग ट्रेड्स। और आज हम सिर्फ इस पर्टिकुलर पॉइंट के बारे में डिस्कस करेंगे इन फर्दर फ्यूचर वीडियोस, और हम ज़रूर डिस्कस करेंगे डीपली इन सारी चीज़ों के बारे में। लेकिन अभी हम आते हैं इस पर्टिकुलर एरिया पे। यहाँ पे आप देखेंगे मुझे बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। अभी G B P J P Y selected है, टेक्निकल एनालिसिस डायरेक्शन भी मिल जाता है मुझे, पैटर्न मिल जाता है और इंटरवल भी मिल जाता है, ट्रेंड चेंजेस भी मिल जाते हैं, लेंथ मिल जाता है, मतलब क्लियरिटी, क्वालिटी हर एक चीज़ यहाँ पे मिल जाती है। ट्रेंड एनालाइज करने के लिए बहुत सारे टूल्स अवेलेबल हैं, अलग अलग करेंसी पेयर्स की भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी हुई है। यूरो यूएसडी पे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे बियरिश ट्रेंड जो है वो शो कर रहा है और यहाँ पे ग्राफ में आप देख सकते हैं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल को जो कि इनबिल्ट दिया हुआ है, मतलब xm की तरफ से सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस यहाँ पे दिया हुआ है जो कि हेल्प करेगा आपको डिसीजंस बनाने में ट्रेडिंग के लिए। ठीक है, तो अच्छी बात है भाई और मुझे लगता है काफ़ी अच्छा टूल है। अगर आपको नहीं पता था इसके बारे में तो आपको यूज़ करना चाहिए। फ्रेंड्स अगर आप xm के साथ ट्रेडिंग करना चाहते हैं लेकिन ज़्यादा मेहनत नहीं करना चाहते तो xm का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डायरेक्टली आप रजिस्टर कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद ज़रूर आई होगी और एक्साइटिंग कॉन्टेंट्स के लिए stay tuned with our channel. Thank you so much for watching this video till the end.